अगली खबर श्रावस्ती जनपद के थाना इकौना से है, जहां पर इकौना कस्बे में कोचिंग पढ़कर घर जा रहे छात्र को बाइक सवार ने टक्कर मार दी, जिसके बाद उसे इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लाकर भर्ती कराया गया। आप सभी का Sabse Tez khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना से है, जहां पर इकौना भिनगा मार्ग के ईदगाह के पास साइकिल सवार छात्र को उस वक्त बाइक सवार ने टक्कर मारी जब वो कोचिंग पढ़कर अपने घर भामेपारा वापस जा रहा था। बताया जा रहा है कि दिव्यांशु मिश्रा पुत्र गोविंद नारायण मिश्रा निवासी भामेपारा इकौना में कोचिंग पढ़ने आया था और कोचिंग पढ़कर जब वो वापस जा रहा था, जैसे ही वो ईदगाह के पास पहुंचा, बाइक सवार ने उसे टक्कर मार दी, जिसके बाद छात्र घायल हुआ और उसे इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लाकर भर्ती कराया गया, जहां पर डॉक्टरों ने साइकिल सवार छात्र का उपचार शुरू किया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस बाइक सवार को पकड़कर थाने ले गई। श्रावस्ती जनपद के थाना इकौना क्षेत्र का यह पूरा मामला है, जहां पर इकौना भिनगा मार्ग के ईदगाह के पास साइकिल सवार भामेपारा निवासी छात्र को बाइक सवार ने टक्कर मार दी, जिससे साइकिल सवार छात्र को चोटें आई और उसे परिजनों ने लाकर इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टरों ने युवक का उपचार शुरू किया। श्रावस्ती जनपद के इकौना कस्बे का यह पूरा मामला। बाइक की ठोकर से साइकिल सवार छात्र हुआ घायल, जिसे इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कराया गया भर्ती।
दिव्यांशु मिश्रा।
घर कहाँ है?
भामेपारा।
कैसे चोट लगी है?
साइकिल से साइकिल से थे तो बाइक वाला आया टक्कर मार के हमने पकड़ लिए।
कहाँ पर? तुम घर जा रहे थे कि आ रहे थे?
घर जा रहे थे कोचिंग पढ़कर।
इकौना से भामेपारा जा रहे थे ना?
हाँ।
वही साई मंदिर के पास,
साई मंदिर नहीं, ईदगाह हाँ, बस वहीं।
ईदगाह चौराहे के पास।